दस जन्वरी 2008 की बात है दिल्ली में कडाकी की ठंड पड़ रही थी हर किसी को ये इंतजार था कि प्रगती मैदान में चल रही दिल्ली आटो एक्सपो में टाटा मोटर्स क्या प्रदशित करने वाली है टाटा मोटर्स के पास सूमो, उसियारा, सफारी यसी, शक्तिशाली, एस्यूवी, इंडिका, इंडिको जैसी कार्स थी लेकिन दस जन्वरी उम्मीदों से भरा दिन था इसकी वज़े कम्पनी के ततकाली नध्यक्ष रतन टाटा का एक सपना था और वो सपना था आम आदमी के लिए एक लाख रुपए की कीमत में अच्छी कार पेश करने का ऐसे में हर किसी को उत्सुकता थी कि क्या रतन टाटा का सपना सचोने वाला है भारी उत्सुकता की बीच रतन टाटा एक बहुत छोटी ट्यूबलर कार में मंच पर नज़र आई देखने में घूंगे किया कार की ये कार लोगों को प्यारी लगी नाम था नैनो और रतन टाटा के वादे के मताबि कार की हीमत थी एक लाख रुपए कीमत के चलते कार सुर्ख्यों मागी कई लोगों ने अपने पहले कार के सबने को पूरा करने के लिए नैनो बुक किया और कुछ ने नैनो को परिवार में दूसरी कार की रूप में बुक किया और नैनो को भी बदलना पड़ा दरसल एक लाग रुपए की कार लाने का विचार जितना दिलचस्त था उतना ही चुनोती पूंड भी था और इस चुनोती को पार कर पाना अजान नहीं था लेकिन टाटा मोटर्स ने इससे कुछ साल पहले टाटा एस नाम से एक मिनी ट्रक ल लाक्ष था दोजार अठारा दिल्ली ओटो एक्सपो में गिरेश वाग ने बीबीसी मराठी को बताया था जब नैनो प्रजेक्ट पर काम शुरू हुआ तब हमारे तदकाली न अद्यक्ष रतन टाटा और कारिकारी निदेशक रविकांत ने मुझसे कहा था कि ये प्रोज किसानों की जमीन लेकि एक पूरी फैक्टरी लगाई गया और उसमें नैनो का उत्पादन शुरू हुआ लेकिन ये जादा दिनों तक ने चल पाया तब विपक्ष में रही ममता बनर जी की नेतरत में किसानों के तीव रांदूलन के चलते काम रुक गया अंधिता विरोध और कर्मचारियों पर खत्री की आशंका को देखते हुए टाटा मोटर्स ने सितंबर 2008 में सिंगूर प्लांट बंद कर दिया और एक नए स्थान की तलाक शुरू की तब नरेंद्र मोधी गुजरात के मखमंत्री हुआ करते थे उन्होंने टाटा से नैनो की फैक्टरी को ग अच्चा माल और अन्य सामगरी को सिंगूर से सडग माग से साणंद पहुचा जाए दूसरा प्रस्ताव यह था कि उत्तराखन के पंतुनगर और महरास्ट के पूने में टाटा के अन्य कार खानों में अस्थाई निर्मान विवास्था की जाये ताकि नैनों का उत्पादन का समय लगा अठारा सो करोड रुपए का कार खाना आखिर में साणंद पहुच गया सिंगूर में उत्पादन बंध होने के चौदा महीने बाद नवंबर 2009 में गुजरात में कार का उत्पादन शुरूगा नैनो को इंडियन कार ऑफ दा येर 2009 से सम्मानित किया गया था 500 को मिली थी महज एक लाख रुपए की कार के लिए हर कोई बुकिंग चाह रहा था लोगों के आवेदनों के बाद लखी ड्रौ के जरीये लोगों तक कार पहुचने लगी लेकिन शुरूआती कुछ मॉडल्स को छोड़ कर नैनो की कीमत को लंबे समय तक एक लाख जुकाव फिर से मारूती की कारों के तरफ हो गया इसकी एक बड़ी वजय नैनो की गुडवत्ता से जुड़ी खामियाबी थी जो लोगों ने शुरूआती डिलिवरी में देरी के बाद देखी पहले मॉडल में ट्रंकी कमी थी इंजिन शोर भी करता था और अंदर लगे प्लास्टिक बहुत कमजोर थे टाटा नैनो की साख पर सबसे बड़ा सवाल 2014 में तब लगा जब कार की सुरक्षा रेटिंग देने वाले ग्लोबल NCP ने इसे जीरो स्टार दिया कुछ कारू माग लगने कारण भेस की साख खराब हो चुकी थी लेकिन जीरो रेटिंग के बाद भी सेंक्रों लोगों ने अपनी बुकिंग रद कर दी दूसरी तरफ टाटा मोटर्स ने बाजार में इस ब्रैंड को बचानी के लिए नैनो ट्विस्ट और जैनेक्स नैनो जैसे नए मॉडल को पेश किया जिसमें ट्रंक के साथ नई लेकिन इन सब के बावजूद नैनो की बिक्री बढ़ी ने बाद में रटन टाटा ने खुद स्विकार किया कि नैनो की मार्केटिंग फेल हो गई थी 2012 में अपने एक इंट्रूवी में रटन टाटा ने कहा था नैनो का मकसद दुनिया की सबसे सस्तिकार बनाना नहीं था हमेंगे ऐसी कार चाहते थे जो केफायती हो और लोग उसकी सराह ना करी टाटा नैनो का अंत और पुना जन टाटा मोटोस ने शुरुआत में प्रतिवर्श 3 लाख नैनो की बिक्री के लक्ष रखा लेकिन कमपनी इस लक्षी को कभी आसल नहीं कर पाई टाटा समू की कमान जब सायरस मिस्टरी को मिली तो उन्होंने सबसे पहले टाटा समू में घाटे में चल रही परियोजनाओं को बंद करने की सला दी और इस सला के केंदर में था टाटा नैनो प्रजेक्ट जो रतन टाटा का पसंदीदा प्रजेक्ट था इसके अलावा कई दूसरे मुद्दों पर भी मिस्तरी और टाटा की बीच विवास सुरकियों माई जिसके बाद मिस्तरी को सीओ के पत्से हटा दिया गया कमपनी में नेतरतु का बदलाव भी हुआ और उसके बाद भी नेनू के आखरी खिप का उतपादन दिसंबर 2019 में हुआ दस साल में एकार बमुश्किल तीन लाग भी की लेकिना मीडिया रिबोर्स के मताबिक कमपनी नेनू का एलेक्ट्रिक वेरियंट लाने के बारे में सुच रही अलाकि टाटा मोटर्स ने इस खबर की ना तो पुश्टी किया है और ना ही खंडर टाटा मोटर्स ने 2010 के जनेवा मोटर शो में नैनो के उलेक्ट्रिक वेरियंट को परधा शित किया Mayr लेकिन पिछले साल मैं में खुद रतन टाटा को नैन टविक से ताज होटल में प्रवेश करते दिखा गया लाज का rhymes बोंस मिल सकता है